नमस्कार स्वागत है आपका दव प्राइम भारत के फेस्बूक लाइब में मैं हूँ अभिसेग गजंदर मुन्ना और आज हम आपको एक कहानी सुनाने जा रहे हैं कहानी का सिर्षक है आखिर चार लोग क्या कहेंगे बिदाई के बाद ससुराल के रिती और रस्मों से काफी ठक गई थी मंजुला सोचा की थोड़ा आराम कर लूँ जैसे ही अपने कमडे में जाकर लेटी कि सास ने कहा अरे बहु चलो पाहाड लोग मिलने आए हैं देखेंगे कि बहु सो रही है तो क्या कहेंगे मंजुला थकान को किनारे कर मेकब ठीक कर सास के पीछे पीछे चल दी मुँ दिखाई सुरू ही गल्ती से थोड़ा सा घुंगट सरग गया तो तुरंत चाची सास ने आकर कहा बहु घुंगट ठीक कर लो चार लोग देखेंगे तो क्या कहेंगे देखो बहु को घुंगट लेने काफी सहुर नहीं है चुपचाप मनजुला ने घुंगट गले तक खिच लिया इतनी गर्मी में भारी घुंगट रखना मजबूरी हो गए थी मनजुला ने सोचा कि चार लोगों वाली बात एक दिन की हो ही होगी क्योंकि नई बहु को लोग ज़ादा ध्यान देते हैं लेकिन ये तो रोज का ही हो गया हर बात पे चार लोगों की नजर गरी रहती थे मनजुला ने सोचा कि इस बारे में अपने पती दिनेश से बात करें लेकिन कुछ सोच के चुप ही रही एक दिन मनजुला ने दिनेश से बाहर घूमने जाने की बात कही सास को भनक लग गई तो तुरंत आकर कहा अड़े अभी तो कुछ ही महिने हुए है सादी को ऐसे बाहर जाओगे तो चार लोग यही कहेंगे कि देखो सादी को साल भर भी नहीं हुआ और मिया विवी चल दिये घूमने मन मार कर मनजुला अपने पती के साथ चाय भी नहीं पी सकते थे बैट कर क्योंकि अगर कोई देख लिया तो क्या कहेंगे छट पर जाती यह सोच कर कि बाहर जाने को नहीं मिलता कम से कम छट पर ही ठंडी हवाले लेकिन वहां भी चार लोग की नजरें दिखाई देती समय अपनी गती से चलता जा रहा था मनजुला और दिनेस के प्यार की निशानी भी इस दुनिया में आनी वाले थे उस समय भी चार लोग अपनी राय देने आ जाते अरे बहु काम धाम किया कर भर आराम रहेगी तो बड़ी दिक्कत होगी इतनी तकलीब के समय भी आराम का नाम ही नहीं था क्योंकि चार लोग की नजरें अभी भी उसी पर थी कुछ महिनों की तकलीब के बाद एक नन्ही सी परी खुसी उसकी गोद में आ गई पूरा परिवार बहुत खुस था मनजुला के पास अब दोरी जिम्मेवारी आ गई थी घर भी समालना था और नन्ही पड़ी को भी चार लोग आकर बता जाते कि बहु को ये खिलाओ ये मत खिलाओ नतिजा ये हुआ कि सरीर कमजोड हो गया दो महिने बाद मनजुला की बुआ सास सिडियों से गीर गई थी इस कारण मनजुला की सास उनकी देखरे करने चली गई अब तो मनजुला पर मुसीबतों का पहार तूट परा एक तो पहले से कमजोड सरीर उस पर घर भी समालना और खुसी को भी उस पर दिनेज को आफिस के काम से बाहर जाना पड़ गया मनजुला कभी खाना बनाती कभी भूखे सो जाती कभी सुबय का खाना ही रात में कर्म करके खाती बरतन अब चार टाइम की जगा एक ही बार धूले जाते नींद किसे कहते हैं वो तो भूल ही गई थी कुछ समय बाद जब सास वापस घर की हालत देखकर बरवराना सुरू कर दिया जब कुछ समय बाद जब सास घर आई तो हालत देखकर बरवराना सुरू कर दिया ऐसे कैसे रखते हैं घर चार लोग देखेंगे तो क्या कहेंगे कि कैसी बहु है घर भी ववस्तित नहीं रखती है सास की बात सुनकर मनजूला का पारा गर्म हो गया अब तो जितना कुछ अपने अंदर दवाई थी आज सब एक-एक साथ बहार आ गया मा जी किसने हक दिया है चार लोगों को कहने का जब मैं भूखी प्यासी थी तब ये चार लोग नहीं आए ये देखने की बहु भूखी है दिन भर काम करते और खुशी को भी समालते ठक जाती थी तब ये तो चार लोग नहीं आए मदद करने दिन भर और रात भर सो नहीं पाए तब ये चार लोग नहीं आए उयुक्त Allah एक में। तो अच्छा लगा हो तो कहानी यहीं प्र खतम हो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दिजिए हमारे चैनल को, धन्यवाद